इस लेसन में मैं आपसे बात करूँगा About custom audience. अभी तक के लेसन्स में जो हमने पढ़े हैं वो हमने सीखा कि Facebook ads क्या होती हैं, then हमने सीखा कैसे हम ऑडियंस रिसर्च कर सकते हैं, then हमने सीखा कि पिक्सल क्या होता है, then हमने सीखा कि पिक्सल कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, then हमने कस्टम इवेंट्स बनाना सीखे, then हमने पिक्सल लगाया ई कॉमर्स के लिए, then हमने बनाया कैटलॉग, राइट। अब आज की लेसन जो है ये है About custom audiences. तो सबसे पहले तो आप समझो कि custom audience होता क्या है। तो जैसे आप नाम से समझ सकते हो, custom audience ऐसी ऑडियंस जिसे आपने कस्टमाइज की है, राइट, जिसे आपने क्या की है, कस्टमाइज। अब देखो, सपोज करो कि आपके पेज के साथ या आपकी वेबसाइट के साथ, आपके पेज के साथ या आपके वेबसाइट के साथ कोई यूजर एंगेज करता है। पेज के साथ कैसे एंगेज कर सकता है? किसी ने आपका पेज लाइक किया, किसी ने आपके पोस्ट को लाइक किया, किसी ने आपके पोस्ट पे कमेंट किया, किसी ने आपका पोस्ट शेयर किया, किसी ने आपकी एड को क्लिक किया, इस टाइप के एंगेजमेंट। या कोई आपके वेबसाइट के साथ एंगेज करता है, वो एंगेजमेंट कैसे हो सकती है? कोई आपके वेबसाइट पे जाता है, कोई आपके वेबसाइट पे प्रोडक्ट को ऐड टू कार्ट करता है, कोई आपके वेबसाइट पे कार्ट अबंडन करता है, कोई आपके वेबसाइट पे जाता है और परचेज करता है। ये एक्टिविटी होती है। अब आप क्या चाहते हो? अब आप इन लोगों की बनाना चाहते हो ऑडियंस, राइट। सपोज करो आपकी वेबसाइट पे जितने लोग गए आप उनकी बनाना चाहते हो ऑडियंस, तो इस ऑडियंस को हम क्या कहते हैं? Custom audience. सपोज करो आपके पेज को 10,000 लोगों ने लाइक किया है, आप इन 10,000 लोगों की बनाना चाहते हो ऑडियंस, तो इन लोगों को हम क्या कहते हैं? तो इन लोगों को हम कहते हैं custom audience, राइट। तो ये होती है हमारी custom audience. अब custom audience का यूज क्या होता है? तो दो यूज होते हैं custom audience के। पहला यूज होता है custom audience का रीमार्केटिंग। क्या होता है जी? रीमार्केटिंग। रीमार्केटिंग मतलब कोई आपके वेबसाइट पे आया, आप उसे दोबारा ऐड दिखाना चाहते हो, तो उसे हम कहते हैं custom audience. और दूसरी जो यूज है custom audience का वो है लुक अलाइक ऑडियंस बनाने के लिए। सपोज करो आपके वेबसाइट पे गए और 5000 लोगों ने आपके वेबसाइट पे जाके कुछ खरीदा। अब आप क्या चाहते हो, इन्हीं 5000 जैसे और आप दस वन मिलियन लोग या 2 मिलियन लोग, फेसबुक का स्टैंडर्ड है जो फेसबुक ऑडियंस क्रिएट करता है, इन 5000 जैसे आप और लोग चाहते हो, तो उसे फेसबुक कहता है लुक अलाइक। और लुक अलाइक ऑडियंस बनाने के लिए आपको क्या चाहिए? Custom audience.
ठीक है, तो ये होता है custom audience और ये होता है custom audience का यूज केस। अब हम देखते हैं custom audience कितने टाइप की होती है। ठीक है, तो चलते हैं हम अपने डैशबोर्ड में। यह आ गया मैं अपने डैशबोर्ड। अब मैं यहाँ जाता हूँ एड्स मैनेजर और यहाँ मुझे दिखेगा ऑडियंसेस, देख सकते हो। तो ऑडियंसेस को करो क्लिक। मैंने ऑडियंसेस को क्लिक किया, आप देखो यहाँ पे तीन ऑडियंस आ रही है। पहला custom audience, दूसरा लुकअलाइक ऑडियंस और तीसरा सेव्ड ऑडियंस। सेव्ड ऑडियंस हमने पहले पढ़ा था कि अगर मैं कोई ऑडियंस बनाता हूं और उसे मैं क्या कर सकता हूं सेव फ्यूचर यूज के लिए, तो उसे हम कहते हैं saved audience, right. Custom audience हमने अभी सीखा कि क्या-क्या होता है। और तीसरा लुकअलाइक ऑडियंस, मतलब custom audience जैसी आपको और ऑडियंस चाहिए तो उसे हम कहते हैं लुकअलाइक ऑडियंस। तो सबसे पहले हम सीखते हैं कि custom audience कितने टाइप की होती है। ठीक है, तो मैं जाता हूं क्रिएट अ custom audience पे। अब देखो जैसे ही मैंने क्रिएट अ custom audience किया, फेसबुक मुझसे क्या पूछ रहा है, सोर्स पूछ रहा है। सोर्स याद है आपको, मैंने एक दो क्लासेस पहले आपको समझाया था कि फेसबुक दो टाइप से ऑडियंस गैदर करता है। कैसे गैदर करता है? पहली ऑडियंस वो गैदर करता है based on activity happening inside Facebook, और दूसरा मैंने बताया था based on activity happening outside Facebook. ठीक है, एक ऑडियंस हम ऐसे लोगों की बना सकते हैं जो एक्टिविटी कर रहे हैं फेसबुक के अंदर, और दूसरी ऑडियंस हम बना सकते हैं जो एक्टिविटी हो रही है फेसबुक के बाहर। अब बताओ मुझे, आपके वेबसाइट पे जाके किसी ने कोई एक्टिविटी की तो ये एक्टिविटी कहां हो रही है, फेसबुक के अंदर या फेसबुक के बाहर? जाहिर सी बात है फेसबुक के बाहर हो रही है, है ना। अब सेम काम कोई आपके ऐप पे जाता है, आपके ऐप को विजिट करता है, तो ये काम कहां हो रहा है, फेसबुक के अंदर, फेसबुक के बाहर? फेसबुक के बाहर। कोई आपके वेब, अ, शॉप पे विजिट करता है और आपको अपना ईमेल एड्रेस देता है, अब ये काम कहां हो रहा है, फेसबुक के अंदर, फेसबुक के बाहर? अगेन ये काम हो रहा है फेसबुक के बाहर। ठीक है, अब दूसरी एक्टिविटीज देखो, वीडियो, किसी ने आपकी वीडियो देखी, ये काम कहां हो रहा है, इनसाइड फेसबुक। किसी ने आपका लीड फॉर्म खोला तो ये काम कहां हो रहा है, इनसाइड फेसबुक। ठीक है, तो दो मेजर कैटेगरी मैंने आपको समझाया था पहले, और सेम चीज यहाँ पे। ठीक है, तो अब देखते हैं कि हम किस किस टाइप की custom audience बना सकते हैं। तो पहली ऑडियंस कौन सी है, वेबसाइट ट्रैफिक। मतलब कोई आपके वेबसाइट पे जाए और वहां कोई एक्टिविटी करे और आप उसकी ऑडियंस बनाना चाहते हो तो उसे हम कहते हैं वेबसाइट ट्रैफिक। दूसरा ऑप्शन क्या है, कस्टमर लिस्ट। तो सपोज करो आपके पास दस हजार लोगों की कस्टमर लिस्ट है, दस हजार लोगों का डेटाबेस है और ये डेटाबेस आप फेसबुक पे अपलोड करना चाहते हो ताकि आप एड रन कर सको, तो उसको हम कहते हैं कस्टमर लिस्ट। ये भी काम आप कर सकते हो।
तीसरी ऑडियंस आप बना सकते हो बेस्ड ऑन ऐप एक्टिविटी। मतलब सपोज करो आपका कोई ऐप है और उस ऐप पे कोई एक्टिविटी हो रही है तो हम बना सकते हैं उसका custom audience. ये सिमिलर है वेबसाइट ट्रैफिक के जैसा, बट वेबसाइट में क्या हो रहा है, काम हो रहा है वेबसाइट पे, और ऐप एक्टिविटी में का, क्या हो रहा है आपके ऐप पे। देन चौथी ऑडियंस जो हम बना सकते हैं वो है ऑफलाइन एक्टिविटी। मतलब कोई आपके ऑफलाइन शॉप विजिट करता है या ऑफलाइन आपके साथ बिजनेस करता है और उसका डेटाबेस है आपके पास, तो उसको हम कहते हैं ऑफलाइन एक्टिविटी, और आप उसकी भी ऑडियंस बना सकते हो। और जो ऑडियंस है अगली आप बना सकते हो वीडियो। वीडियो मतलब किसी ने आपकी वीडियो देखी तो आप उसकी ऑडियंस बना सकते हो। सपोज करो आपने एक वीडियो पोस्ट की फेसबुक पे और उसे 10 लाख लोगों ने देखा, है ना। अब आप इन 10 लाख लोगों की ऑडियंस बना सकते हो। फर्दर आप उन्हें सेग्रीगेट कर सकते हो बिटवीन ऐसे लोग जिन्होंने आपकी वीडियो देखी 25%, ऐसे लोग जिस जिन्होंने आपकी वीडियो देखी 50%, ऐसे लोग जिन्होंने आपकी वीडियो देखी 75%, ऐसे लोग जिन्होंने आपकी वीडियो देखी 95%। तो आप ऐसा फर्दर सेग्रीगेशन कर सकते हो। अगली ऑडियंस जो आप बना सकते हो वो है इंस्टाग्राम बिजनेस प्रोफाइल, कि आपके इंस्टाग्राम के साथ कोई एंगेज कर रहा है तो आप उसकी भी ऑडियंस बना सकते हो। देन अगली ऑडियंस जो आप बना सकते हो वो है लीड फॉर्म। सपोज करो आप लीड जनरेशन एड रन करते हो, आप आगे लेसन में सीखोगे कैसे रन करते हैं, और किसी ने आपका फॉर्म खोला तो आप उनकी ऑडियंस बना सकते हो। सपोज करो किसी ने आपका फॉर्म सबमिट किया तो आप उसकी ऑडियंस बना सकते हो। सपोज करो किसी ने आपका फॉर्म खोला बट सबमिट नहीं किया तो आप उसकी ऑडियंस भी बना सकते हो। और अगला है इवेंट्स। इवेंट्स मतलब आप फेसबुक पे इवेंट्स बनाते हो ना, कि जैसे इवेंट्स आते रहते हैं कि भैया यहाँ कोई पार्टी हो रही है, पूल पार्टी, उसको ज्वाइन कर लो, इस टाइप के इवेंट्स। तो सपोज आपने ऐसा कोई इवेंट बनाया है तो आप उसके भी ऑडियंस बना सकते हो, कितने लोग इंटरेस्टेड थे, कितने आ रहे हैं, तो उसके बेस पे भी ऑडियंस आप बना सकते हो। अगली ऑडियंस जो आप बना सकते हो वो है इंस्टेंट एक्सपीरियंस। इंस्टेंट एक्सपीरियंस क्या होता है, फेसबुक पे एक एड होती है जिसमें एक लैंडिंग पेज सा खुलता है विद इन फेसबुक। आगे के लेसन में आपको मैं सिखाऊंगा कैसे इंस्टेंट एक्सपीरियंस आप एड रन कर सकते हो। प्लस मैं आपको अपनी एड दिखाऊंगा जो मैंने इंस्टेंट एक्सपीरियंस की रन की हुई है, सो आप उनसे भी सीख सकते हो कि कैसा मैंने वो किया था। तो इंस्टेंट एक्सपीरियंस के बेस पे आप ऑडियंस बना सकते हो, किसने आपका पेज खोला, किसने एंगेज किया, तो आप वो ऑडियंस भी बना सकते हो। अगली ऑडियंस आप बना सकते हो फेसबुक पेज, कितने लोगों ने आपके फेसबुक के साथ एंगेज किया, लाइक किया, कमेंट किया, शेयर किया, तो ये सारी ऑडियंसेस आप बना सकते हो। तो ये बड़ी सारी ऑडियंसेस हैं। अब हम बात करते हैं कि इसमें से बेस्ट ऑडियंस कौन सी है। तो अगेन बेस्ट ऑडियंस जो है वो है वेबसाइट ट्रैफिक। मतलब आपके वेबसाइट पे कोई जाता है और वहां एंगेज करता है तो उसके बेस पे भी आप जो ऑडियंस बनाओगे। सपोज करो कोई आपके वेबसाइट पे गया, उसने प्रोडक्ट ऐड टू कार्ट किया बट परचेज नहीं किया, तो ये बहुत ही क्रीम ऑडियंस है जिसे रीमार्केट करके आप अच्छे रिजल्ट्स डिलीवर कर सकते हो।
और मैं आपको एक और बता दूँ, जब आप रीमार्केटिंग एड रन करते हो यूजिंग custom audience, तो आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बहुत कम होता है कंपेयर टू नॉर्मल एड्स। अगर आप एक सीड कैंपेन बनाते हो, एक कैंपेन बनाते हो विद सीड ऑडियंस, तो उसका जो रिजल्ट होगा, और एक आप एक कैंपेन बनाते हो with a good custom audience, तो उनके रिजल्ट में बहुत ज्यादा डिफरेंस होगा। एक और चीज जो मैंने बहुत टेस्ट किया और वो बहुत अच्छा काम करती है, वो है 95% वीडियो व्यूज ऑडियंस। जिस ऑडियंस ने आपकी वीडियो 95% देखी है, अगर आप उनको ऐड दिखाते हो तो वो बहुत अच्छे रिजल्ट डिलीवर होते हैं। ये मैंने टेस्ट भी किया है और अभी मैं बड़े सारे कैंपेन्स रन भी कर रहा हूं, तो यहां से आपको बड़े अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। ठीक है, तो ये तो हमने देखा कि कितने टाइप की custom audience होती है। अब हम क्या करेंगे, अगले लेसन में हम custom audience बनाना सीखेंगे, राइट। तो अगर आपने अभी तक अपना फेसबुक पिक्सल सेटअप नहीं किया तो पिछले लेसन आप प्लीज देखो और आप फेसबुक पिक्सल सेटअप करो, ताकि कल के लेसन में जब मैं आपको ऑडियंस बनाना सिखाऊं तो ऑडियंस बनाने में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, आज के लेसन में आपने क्या सीखा कि कितने टाइप की custom ऑडियंसेस होती हैं और custom audience होती क्या है। कल हम सीखेंगे custom audience बनाना। ठीक है जी, thank you so so much for watching this lesson.